नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर P.C. Jat, सह आचार्य राजनीति विज्ञान। भारतीय राज्य व्यवस्था के पेपर में आज हम राज्यपाल उसकी शक्तियों पर परिचर्चा करेंगे। क्योंकि भारत में देखिए संसदीय शासन व्यवस्था को अपनाया गया है और संसदीय शासन व्यवस्था में दो तरह की कार्यपालिका होती है, एक नाममात्र और एक वास्तविक। तो यहाँ राज्यपाल, राज्यों की सरकार में राज्यपाल राज्यपाल को नाम की कार्यपालिका माना जाता है और मुख्यमंत्री को वास्तविक कार्यपालिका माना जाता है। इसके बावजूद भी राज्यपाल को राष्ट्रपति से भिन्न कुछ विशेष शक्तियाँ भी प्राप्त होती हैं, जिन पर हम परिचय चर्चा करेंगे। राज्यपाल को प्राप्त शक्तियों को हम पाँच भागों में विभाजित कर सकते हैं। नंबर एक, कार्यपालिका शक्ति। नंबर दो, विधायी शक्ति। नंबर तीन, न्यायिक शक्ति। नंबर चार, वित्तीय शक्ति। और नंबर पाँच, विवेकाधीन शक्तियाँ। देखिए, सर्वप्रथम हम कार्यपालिका शक्तियों पर परिचय चर्चा करेंगे। अनुच्छेद एक सौ चौवन के अनुसार राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियाँ राज्यपाल में निहित हैं, जिन्हें राज्यपाल स्वयं अथवा अपने अधीनस्थों के माध्यम से प्रयुक्त करता है। साथ ही राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और मुख्यमंत्री की सलाह से ही वह अपने मंत्री परिषद की नियुक्ति करता है। राज्यपाल महाधिवक्ता व लोक सेवा आयोग व राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्षों की नियुक्ति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति में राष्ट्रपति संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श भी लेता है। इस तरह से आप देखेंगे कि राज्यपाल को पर्याप्त शक्तियाँ हैं और संपूर्ण शक्तियों का प्रयोग राज्यपाल के नाम से ही किया जाता है। तो इस तरह से हम कहते हैं कि, कि राज्यपाल एक संवैधानिक प्रधान है। तो यहाँ हमारा तात्पर्य है कि राज्यपाल अपने कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग वास्तविक कार्यपालिका के परामर्श से ही करता है। दूसरी जो की शक्तियाँ हैं वो हैं विधायी शक्तियाँ। चूँकि राज्यपाल भी राष्ट्रपति की तरह विधायिका का अंग है और कोई भी विधेयक तभी कानून बन पाता है जब उस पर राज्यपाल के हस्ताक्षर हो जाएँ। इस तरह से राज्यपाल को विधायिका का अंग माना जाता है। साथ ही राज्यपाल विधानसभा का सत, किसी विधानसभा के सदन का सत्रावसान कर सकता है, विधानसभा को किसी भी समय भंग कर सकता है, जिन राज्यों में दो सदन हैं उनके संयुक्त अधिवेशन को संबोधित कर सकता है। वह कुछ विधेयकों को राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के लिए आरक्षित रख सकता है, जैसे उच्च न्यायालय की शक्तियों में कमी करने वाला विधेयक।
और विधायी शक्तियों में जो सबसे महत्वपूर्ण शक्ति है उनको वो है अध्यादेश जारी करने की शक्ति। अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है। जब विधानसभा का अधिवेशन नहीं चल रहा हो और किसी कानून की तत्काल आवश्यकता हो तो राज्यपाल अध्यादेश जारी करके कानून निर्माण करता है। तीसरी की जो शक्तियाँ हैं वो हैं वित्तीय शक्तियाँ। राज्यपाल की सिफारिश के बिना विधानसभा में कोई भी धन विधेयक प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। राज्यपाल की सिफारिश पर ही अनुदान मांगे प्रस्तुत की जा सकती हैं। राज्यपाल विधानमंडल से पूरक, अतिरिक्त व अधिक अनुदान की मांग भी कर सकता है। वह संचित निधि राज्यपाल के अधिकार में होती है और विधानमंडल से स्वीकृति की अपेक्षा में वह इस निधि से किसी भी प्रकार के व्यय की अनुमति दे सकता है। चौथी है कि न्यायिक शक्तियाँ। संविधान द्वारा प्रदत्त न्यायिक शक्तियों के अंतर्गत राज्यपाल राज्य सूची में दिए गए विषयों से संबंधित न्यायालय द्वारा दिए गए दंडों व्यक्तियों को क्षमा कर सकता है तथा दंड को निलंबित या स्थगित कर सकता है। राज्यपाल को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति द्वारा परामर्श लिया जाता है। राज्यपाल किसी दंड को क्षमा, लघुकरण, विराम, परिहार या उसका प्रविलंबन कर सकता है। किंतु यहाँ एक महत्वपूर्ण जो ध्यान रखने की बात है वो है अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति को प्राप्त क्षमादान की शक्ति और अनुच्छेद 161 के तहत राज्यपाल को प्राप्त क्षमादान की शक्तियाँ। इन दोनों में मूलभूत अंतर को हमें समझना होगा। देखिए, मृत्युदंड, राष्ट्रपति को मृत्युदंड के मामले में क्षमादान उनका पूर्ण अधिकार है तथा सैनिक न्यायालयों द्वारा दिए गए दंड को भी राष्ट्रपति क्षमा कर सकता है, किंतु राज्यपाल को ऐसी शक्तियाँ नहीं हैं। इस प्रकार मृत्युदंड के मामले में क्षमादान और सैन्य द्वारा दिए गए दंड के संदर्भ में राज्यपाल को क्षमादान की शक्तियाँ नहीं हैं। और अंत में हम बात करते हैं उसकी विवेकाधीन शक्तियाँ। क्योंकि हमने बताया कि राज्यपाल एक संवैधानिक प्रधान है और संवैधानिक प्रधान के रूप में वह मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करता है। लेकिन राष्ट्रपति से भिन्न राज्यपाल को कुछ विवेका, संविधान द्वारा प्रदत्त विवेकाधीन शक्तियाँ हैं। संविधान द्वारा प्रदत्त, यद्यपि ये विवेकाधीन शक्तियाँ दो तरह की हैं, पहली संविधान प्रदत्त और दूसरी परिस्थितिजन्य, अर्थात जिनका उल्लेख संविधान में नहीं है। देखिए, अनुच्छेद एक राज्यपाल को कुछ विवेकाधीन शक्तियाँ देता है, अर्थात कौन सा कार्य उसके विवेकाधिकार के अंतर्गत आता है, इसका क्षेत्र इसके क्षेत्राधिकार निर्धारण स्वयं राज्यपाल करता है। साथ ही राज्यपाल को अपने विवेकाधीन शक्तियों के प्रयोग के लिए राज्य मंत्रिपरिषद से परामर्श लेने की आवश्यकता नहीं होती है। राज्यपाल की कुछ विवेकाधीन शक्तियाँ निम्न प्रकार हैं। अनुच्छेद 200 के अंतर्गत राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ भेजने के लिए रोक सकता है। दूसरा, अनुसूची छह के संदर्भ में असम के राज्यपाल को असम के राज्यपाल को स्वायत्त जनजातीय जिला परिषदों और जनजातीय सीमांत क्षेत्र के प्रशासन के लिए विशेष विवेकाधीन शक्तियाँ प्राप्त हैं। इसी तरह से अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्यपाल राज्य के संवैधानिक ढांचे की विफलता की रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रेषित करता है। इसके लिए भी वह राज्य मंत्रिपरिषद की सलाह ले, नहीं लेता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि राज्यपाल की कुछ संविधान प्रदत्त विवेकाधीन शक्तियाँ हैं। इसी तरह से कुछ परिस्थितिजन्य शक्तियाँ, परिस्थितिजन्य शक्तियों में मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मुख्यमंत्री की बर्खास्तगी, विधानसभा को भंग करना, कुछ ऐसी शक्तियाँ हैं जो परिस्थितिजन्य होती हैं और उनका उपयोग राज्यपाल अपने विवेक के अनुसार करता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि राज्यपाल एक संवैधानिक प्रधान से कुछ अधिक है, अर्थात ये जो विवेकाधीन शक्तियाँ हैं उसको एक रबर की सील मात्र नहीं बनाती हैं, वो उससे कुछ आगे है, उससे कुछ अधिक है। आज का हमारा व्याख्यान यहीं तक सीमित। अगले व्याख्यान में हम राज्यपाल की भूमिका या उसकी स्थिति पर परिचर्चा करेंगे। धन्यवाद।